Welcome back to my channel. आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं Honda X Blade की फुल डिटेल्स। तो जो लोग x blade खरीदने जा रहे हैं वो एक बार ये वीडियो ज़रूर देखें। तो बिना किसी देरी के चलते हैं वीडियो की तरफ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आइए बात करते हैं इसके फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस की। इसका जो इंजन टाइप है four stroke S I B S V I engine है। डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो 160 सीसी का इंजन इसका तैयार किया गया है। मैक्स पावर की बात की जाए तो 13.8 पी एस 8000 आरपीएम इसका मैक्स पावर होगा। मैक्स टॉर्क होगा 14.7 एन एम 5500 आरपीएम। कूलिंग की बात की जाए तो एयर कूल्ड बाइक है, एयर कूल्ड इसका इंजन है। स्टार्टिंग की बात की जाए तो इसमें किक और सेल्फ दोनों मिलेगा। गियर बॉक्स की बात की जाए तो 5 गियर्स इस बाइक में है। सिंगल चैनल एबीएस है और इंजन किल स्विच इसमें दिया गया है। चेसिस की बात की जाए तो डायमंड टाइप चेसिस दिया गया है। फ्रंट सस्पेंशन की बात की जाए टेलीस्कोपिक दिया गया है। रियर सस्पेंशन हाइड्रोलिक मोनोशॉक दिया गया है। अब बात करते हैं इसके बॉडी डायमेंशंस की। इसकी लेंथ की बात की जाए तो लेंथ होगी 2013 एम एम, विड्थ होगी 786 एम एम, हाइट होगी 1115 एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस होगा 160 एम एम, व्हील बेस होगा 1347 एम एम और जो सीट है उसकी लेंथ होगी 582 एम एम और इसका जो वेट है वो होगा 144 केजी। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 12 लीटर का इसका फ्यूल टैंक मिल जाएगा। माइलेज की बात की जाए तो अभी हमने इसका माइलेज टेस्ट नहीं किया है, लेकिन कस्टमर का जो फीडबैक आया है वो 40 से 45 तक का इसका माइलेज अप्रोक्स मिल सकता है। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो होगा लगभग 1,12,000 रुपये। अब बात करते हैं इसके कलर्स वेरिएंट की। तो 4 कलर्स में ये बाइक लॉन्च की गई है। Blue metallic, Spartan red, orange metallic और ब्लैक। तो ये थी Honda X Blade की फुल डिटेल्स जो मैंने आप तक पहुंचाई। 160 सीसी में ये बाइक मार्केट में उतारी गई है। ओवरऑल फीचर्स की बात की जाए तो इसके फीचर्स भी ठीक हैं। लुक वाइज बात की जाए तो लुक वाइज भी ठीक है, लेकिन बावजूद इसके ये बाइक मार्केट में कोई ख़ास जगह नहीं बना पाई। हो सकता है इसकी वजह इसके प्राइस या फिर कोई और वजह हो सकती है। फिलहाल ये थी जानकारी x blade के बारे में। अब वीडियो को करते हैं समाप्त और आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, साथ में घंटी वाला बटन भी दबा देना।